नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel brothers classes में। मैं नरेंद्र चौधरी आज आपके लिए लेकर आया हूं बहुत ही शानदार anatomy के क्वेश्चन। आशा करता हूं सभी को कल वाली क्लास है वो बहुत ही अच्छी लगी होगी और आज की क्लास है उसको भी बेहतरीन से बेहतरीन बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपसे निवेदन है, जिन्होंने कल वाली क्लास नहीं देखी है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप क्लास को देख सकते हैं और अपने साथियों के साथ वो शेयर जरूर करें। और Watsapp group का लिंक दिया गया है, वहां पर आप ज्वाइन हो सकते हैं, जहां पर आपको सभी क्वेश्चनों की पीडीएफ है वो मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मांसपेशियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मांसपेशियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी। ऑप्शन है वो आपके सामने है, इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट करते रहेगा सभी साथी। वैकेंसी है वो आपके आने वाली है 101% है 2023 के अंतर्गत, और जहां तक संभावना है एग्जाम है वो आपका 2023 के अंदर ही कंडक्ट करवाया जाएगा। वैकेंसी कब आएगी इसके बारे में बात बाद में करेंगे हम, कितने पदों पर आएगी वो सभी चर्चा है क्वेश्चन खत्म होने के बाद में करेंगे। तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा जल्दी। जो भी साथी लाइव जुड़े हैं वो एक बार शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने साथियों को और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हम भी मोटिवेट हों और आपके लिए बेहतर से बेहतर क्वेश्चन है वो लेकर आएँ। तो पहला क्वेश्चन है मांसपेशियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके option A myology. Option A है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो की ओर चलते हैं। हड्डी के निचले छोर पर पाई जाने वाली उभरी हुई संरचना क्या कहलाती है? इसका सही आंसर क्या होगा? देखिएगा एक दो क्वेश्चन है वो ऊपर नीचे हो सकता है, तो आप भी इतने समझदार हैं तो एक दो क्वेश्चन है वो आप आराम से कर सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन में डिफेक्ट लगता है, किसी का आंसर गलत हो गया है, तो वो आपको कमेंट बॉक्स में आपको पिन कर दिया जाएगा उसका सही आंसर। हड्डी के निचले छोर पर पाई जाने वाली उभरी हुई संरचना क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा, ऑप्शन आपके सामने है, क्या होगा इसका सही आंसर? कमेंट करते रहेगा सभी साथी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B condyle. Option B है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉन्डाइल। हड्डी के निचले छोर पर जो उभरी हुई संरचना होती है उसे कॉन्डाइल कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, बेल में क्रेनियल तंत्रिकाओं की संख्या होती है। सही आंसर बताइएगा जल्दी से। बेल में क्रेनियल तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? बारह जोड़ी, तेरह जोड़ी, सैंतीस जोड़ी या पैंतीस जोड़ी? ए बी सी डी चारों ऑप्शनों में से जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी। काफी सारे साथी हैं जो पिछले वीडियो में हैं कमेंट कर रहे थे और भी कमेंट कर रहे हैं आज, तो शेयर करते रहेगा अपने साथियों के साथ। जो पुराने साथी हैं वो भी जुड़े हैं, नए साथी हैं वो भी जुड़े हैं, और कमेंट करते रहेगा क्लास है वो आपको कैसी लगी है, शेयर करते रहेगा। जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाना, ताकि हर वैकेंसी की अपडेट और डेली टेस्ट सीरीज है वो आपको मिल सकती है। गारंटी है आपको 10 की 10 सब्जेक्टों के टेस्ट पेपर है वो आपके लेकर आऊँगा हर दिन हर रात।
जब चाहोगे आपका जो टाइमिंग है उस शेड्यूल के अनुसार है वो क्लासें लगेगी। तो बेल में क्रेनियल तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है, इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर तीन का? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह जोड़ी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बारह जोड़ी। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पाइवट जॉइंट कितने डिग्री कोण तक घूमता है? क्वेश्चन नंबर चार है, पाइवट जॉइंट है वो कितने डिग्री कोण तक है वो आपके घूमता है? नब्बे डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री या दो सौ सत्तर या तीन सौ साठ डिग्री। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी कि पाइवट जॉइंट कितने डिग्री कोण तक घूमता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चार का option B एक सौ अस्सी डिग्री। ऑप्शन बी है वो इसका करेक्ट आंसर है हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की। तो क्वेश्चन नंबर पांच है, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? A H D P first year और सेकंड ईयर दोनों वाले क्लासेस जरूर लें, क्योंकि वैकेंसी है वो आपकी सेकंड ईयर कंप्लीट होते ही आपके एग्जाम करवाएंगे। जहाँ तक जो पिछली वैकेंसी हुई उनमें भी यही कंडीशन थी और इसमें भी यही है कि आपकी सेकंड ईयर जैसे ही कंप्लीट होती है आपके एग्जाम आ जाएगा, हर वैकेंसी का एग्जाम आएगा। तो आप जरूर हैं वो सेकंड ईयर वाले फर्स्ट ईयर वाले इस जो क्लास है इसको जरूर देखेगा। तो शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो यकृत, फेफड़े, हृदय, त्वचा। तो इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट कीजिएगा। तो शरीर का सबसे बड़ा अंग है वो आपके है त्वचा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई क्या है? पेशी संकुचन की इकाई क्रियात्मक इकाई क्या है? क्वेश्चन नंबर छह, जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी ताकि क्लास लंबी ना हो। जल्दी से कमेंट करते रहेगा सभी साथी जो भी जुड़े हैं उनका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत अभिनंदन। जल्दी से कीजिएगा क्वेश्चन नंबर छह का, पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई क्या है? तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर छह का? तो ऑप्शन बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेक्रोमेन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात, आमाशय के किस भाग को ट्रू स्टोमच कहते हैं? आमाशय के किस भाग को ट्रू स्टोमच कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात आपके बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है। जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी इसका राइट आंसर देखते हैं कितने साथी हैं वो इसका राइट आंसर दे सकते हैं। ओमेजम, रू, रूमन रेटिकुलम, अब एबोमेजम। तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर सात का। तो ऑप्शन डी है वो आपका करेक्ट आंसर जाएगा, एबोमेजम। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, घोड़े में पटेला है वो किस आकार की होती है? घोड़े में पटेला अस्थि है वो आपके किस प्रकार की होती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कीजिएगा। जो पटेला है वो आपके सिसमोइड अस्थि में सबसे बड़ी अस्थि है। तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिए। घोड़े में पटेला है वो किस पर किस आकार की होती है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? त्रिकोणीय, चतुष्फलकीय, अनियमित या गोलाकार। ए बी सी डी चार ऑप्शनों में जल्दी से कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर आठ का। तो ऑप्शन बी है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा चतुष्कोणीय।
ऑप्शन बी है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर है जाएगा, चतुष्कोणीय। क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं, कुत्ते में कुल कितनी टार्सल हड्डियां होती हैं? कुत्ते के अंतर्गत हैं वो कुल कितनी टार्सल हड्डियां होती है? क्वेश्चन नंबर नौ, तो इसका सही आंसर क्या होगा? पाँच, छः, सात या चार। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर ऑप्शन सी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सात जोड़ी, सात होती है टोटल। कितनी टार्सल हड्डियां होती है? सात टार्सल हड्डियां कुत्ते के अंदर पाई जाती है। बेल की खोपड़ी में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? बेल की खोपड़ी के अंतर्गत है वो आपके हड्डियों की संख्या कितनी होती है? बत्तीस, अट्ठाईस, तीस, छत्तीस। तो इसका सही आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट कीजिएगा और Watsapp group के अंदर ज्वाइन होना ना भूले, नीचे लिंक दिया गया है वहां पर आप ज्वाइन हो चुक हो सकते हैं। सात सौ से अधिक कैंडिडेट्स हैं वो इसके अंतर्गत ज्वाइन हो चुके हैं और आप भी हैं वो जल्दी से ज्वाइन हो जाएगा। सात सौ से आठ सौ तक का सफर है वो आपके थ्रू तय किया जाएगा और Watsapp group की फैमिली है वो वन के तक पहुंचाना है आपको। तो बताएगा बेल की खोपड़ी में हड्डियों की संख्या है वो कितनी होती है? इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए बत्तीस, ऑप्शन बी अट्ठाईस, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी छत्तीस। तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर दस का? तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन्होंने ऑप्शन ए दिया है बत्तीस, उनका बिल्कुल राइट आंसर है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मजल का दूसरा नाम क्या है? जो मजल होती है उसका दूसरा नाम क्या है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर दीजिएगा जल्दी से। जो जो साथी आंसर दे रहे हैं इसका बिल्कुल सही दे रहे हैं अभी तक। तो मजल का दूसरा नाम क्या है? अच्छी तैयारी चल रही है आपकी, तैयारी करते रहेगा। वैकेंसी है जब आएगी तब आती रहेगी, वैकेंसी के बाद है वो वीडियो के बाद में करेंगे, क्लास खत्म होने के बाद। तो इसका सही आंसर बताएगा मजल का दूसरा नाम क्या है? तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्लेनम। प्लेनम है वो इसका राइट राइट आंसर है वो प्लेनम हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं, मुर्गी में आमाशय के भाग कितने होते हैं? मुर्गी के अंतर्गत हैं वो आमाशय के भाग कितने होते हैं? तो इसका सही आंसर क्या होगा? एक, दो, तीन, चार, एक, ए बी सी डी चार ऑप्शनों में से जल्दी से कमेंट कीजिएगा इसका सही आंसर। तो मुर्गी में आमाशय के जो भाग होते हैं वो आपके दो भाग होते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अस्थि के कौन से भाग से आरबीसी का निर्माण होता है? अस्थि के कौन से भाग से आरबीसी का निर्माण है वो आपके होता है लाल रक्त कणिकाओं का। तो इसका सही आंसर क्या होगा? एपिफाइसिस, मेटाफाइसिस या डायाफाइसिस या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से इसका सही आंसर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर तेरह का।
कल हमने पंद्रह क्वेश्चन किए थे और आज हम पंद्रह से अधिक क्वेश्चन हैं वो करने वाले हैं। आपके निरंतर हैं वो क्वेश्चन भी बढ़ेंगे और क्लास भी बढ़ेगी, तो आप हैं वो सही टाइम पर आया करें, रोजाना समय पर आया करें, इसी टाइम क्लासें लगती है हमारी, तो जल्दी आप आया करें। अभी जो है आपके LSA की बेंच लग रहे हैं, अब जस्ट ही आपके Agriculture Supervisor के लिए भी क्लासें हैं वो आपकी लगेगी, कृषि प्रवेश की भी लगेगी और LSA की भी लगेगी। RAJASTHAN_GK हैं उसके नोट्स हैं वो अभी रेडी हो रहे हैं, क्योंकि वो एग्जाम के टाइम ही आपके क्वेश्चन चलने वाले हैं। एग्जाम से पहले RAJASTHAN_GK के क्वेश्चन नहीं आएंगे, आएगी तो एक दो क्लास है जो इंपॉर्टेंट होगी वो आपके लगा दी जाएगी, और बाकी ये आपके दस सब्जेक्ट हैं ये आपके रेगुलर चलेगी। तो बताइएगा अस्थि के कौन से भाग से आरबीसी का निर्माण है वो होता है आपके, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A B C D आपके सामने है, जल्दी से दीजिएगा इसका आंसर। जिन जिन साथियों ने दिया बहुत ही अच्छा आंसर दिया, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एपीफाइसिस। एपीफाइसिस है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। एपीफाइसिस से, एपीफाइसिस भाग से है वो आरबीसी का निर्माण होता है अस्थि के अंदर। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, ओस्पेनिस किस प्रजाति में पाई जाती है? ओस्पेनिस ये दो हज़ार अठारह वैकेंसी के अंतर्गत आपके क्वेश्चन आया हुआ है LSA 2018 में। ओस्पेनिस है वो किस जानवर में पाई जाती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? गाय, भैंस, हिरण, कुत्ता। आपके सामने जल्दी से दीजिएगा इसका आंसर। और दो हज़ार अठारह का पेपर है वो आपने सभी ने देखा है और सभी इसका आंसर है वो जानते हैं, तो इसका आंसर बहुत ईजी है। तो क्या जाएगा इसका आंसर सही? क्वेश्चन नंबर चौदह का बहुत ही अच्छा शानदार रिजल्ट आ रहे हैं आपके, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कुत्ता। ओस्पेनिस है वो कुत्ता, कुत्ते के लिंग में पाया जाता है, कुत्ते के लिंग में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सबसे बड़ी सीसेमोइड हड्डी कौन सी है? अभी हमने पहले बात की थी घोड़े में जो है पटेला किस आकार की पाई जाती है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? लगभग आपको पता चल गया होगा, सीसेमोइड बोन है सबसे बड़ी पटेला है। यह आपके दो हज़ार इक्कीस सॉरी बाईस की वैकेंसी के अंतर्गत आया हुआ क्वेश्चन है। सबसे बड़ी सीसेमोइड हड्डी कौन सी है? पटेला का क्वेश्चन आया है, अब क्वेश्चन कंफर्म याद नहीं है। सीसेमोइड बोन कौन सी है निम्न में से, ऐसा क्वेश्चन कुछ था आपके। तो सबसे बड़ी सीसेमोइड हड्डी कौन सी है? वो है आपके पटेला। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करते हैं तो कैनाइन दांत अनुपस्थित होते हैं, निम्नलिखित में से किस पशु के अंतर्गत हैं वो आपके कैनाइन दांत हैं वो अनुपस्थित होते हैं? घोड़ा, सुअर, कुत्ता, भैंस। तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सोलह का? जल्दी से कमेंट कीजिएगा सभी साथी। कमेंट करने में आप कंजूसी करते हैं, बहुत कंजूसी करते हैं आप, और शेयर भी बहुत ही कम किया है आपने, शेयर करते रहेगा। और जो नए हैं वो सब्सक्राइब जरूर कर ले, आपके लिए डेली क्लास से लेकर आते हैं, हर एक क्वेश्चन से वो देख के बनाना पड़ता है, तो बहुत मेहनत लगती है इसमें। तो बताइएगा क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर, कैनाइन दांत है वो अनुपस्थित किस पशु में होते हैं? तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सोलह का? तो ऑप्शन डी है वो आपके बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, कौन? भैंस के अंदर, ऑप्शन डी गाय और भैंस इसका सही आंसर है। गाय और भैंस के अंतर्गत है वो आपके अनुपस्थित होता है।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मजल में पाई जाने वाली दरार को क्या कहते हैं? मजल में पाई जाने वाली दरार को क्या कहते हैं? अगले पहले क्वेश्चन आया था मजल का दूसरा नाम क्या है? मजल का दूसरा नाम है वो आपके प्लेनम है। तो दरार पाई जाती है उसे क्या कहते हैं? तो प्लेनम है, ये आपके ऑप्शन कट हो गया। तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताइएगा। तीन ऑप्शन है आपके सामने, तो तीनों में से ये कट हो गया, तो ये ऑप्शन डी भी कट हो गया आपके। अब दो ऑप्शन है, इसमें से जल्दी से आंसर दीजिएगा जो साथी जुड़ रहे हैं हमारे साथ, कमिसर या फिल्ट्रम। तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का? ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फिल्ट्रम। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह, एसिटाबुलम किसमें पाई जाती है? एसिटाबुलम है वो आपके किसमें पाई जाती है? कुल्ले की हड्डियों में, कंधे की हड्डियों में, दोनों में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का? तो एसिटाबुलम है वो आपके किसमें पाई जाती है? इसका जल्दी से आंसर दीजिएगा सभी साथी जो नए जुड़ रहे हैं हमारे साथ, वो भी शेयर कर दीजिएगा एक बार क्लास को। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का राइट आंसर हो जाएगा कुल्ले की हड्डियां, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सिरिंग्स पाया जाता है पक्षियों में, स्तनधारियों में या रेप्टाइल में या मछली में? इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट कीजिएगा। पक्षी में पाया जाता है या स्तनधारियों में पाया जाता है या रेप्टाइल में पाया जाता है या मछली के अंदर पाया जाता है? सिरिंग्स होता है वो किस में पाया जाता है? तो इसका सही आंसर है वो आपके क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में राइट आंसर है वो आपके ऑप्शन ए हो जाएगा, पक्षी में। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करते हैं, गाय का प्लेसेंटा होता है, गाय का जो प्लेसेंटा है वो किस प्रकार का होता है? गाय और भैंस दोनों का प्लेसेंटा है वो सेम ही होता है, वो किस प्रकार का होता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? गाय और भैंस से दोनों कॉमन है, तो उन दोनों के जो लगभग क्वेश्चन हैं वो भी आपके सेम है, 99.9% 99% क्वेश्चन है वो आपके सेम ही। तो इसका सही आंसर क्या होगा? गाय का प्लेसेंटा है वो किस प्रकार का होता है? तो वो कोटिलेंडरी प्रकार का होता है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर जाएगा। तो दोस्तों आज की ये क्लास थी, और जो भी साथी हमारे साथ जुड़े हैं रोज रोज रात आठ बजे आपकी क्लास होगी, तो व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप जरूर ज्वाइन हो जाएगा। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद क्लास लेने के लिए। अब बात कर लेते हैं LSA की वैकेंसी की, कि LSA की वैकेंसी है वो आपके कब आएगी। तो देखिएगा वैकेंसी की बात करें तो आपके लगभग अभी आपके 900 पद हैं वो आपके सर्जित हुए हैं। अब पद हैं वो आपके बढ़ेंगे लगभग, देखिएगा गवर्नमेंट है वो जाने वाली है। इस गवर्नमेंट की ये लास्ट वैकेंसी है और दबा के वैकेंसी निकालेंगे आपकी, क्योंकि अभी हर विभाग के अंतर्गत हैं, राजस्थान सरकार है वो हर विभाग के अंतर्गत है, वो अच्छी अच्छी योजना ला रही है और अच्छे अच्छे विकास के कार्य कर रहे हैं। गहलोत सरकार ने भी बहुत ही अच्छे काम किए हैं, तो और आपके LSA की वैकेंसी भी आएगी। अब कितने पदों पर आएगी? 900 पद है वो आपके सर्जित कर दिए, इसके अंतर्गत 407 पदों पे है वो आपके प्रमोशन भी हुआ था, वो पद भी खाली हैं, 300 यूटीबी वाले भी खाली हैं, 700 ये, 900 ये, सोलह सौ पद तो यही हो गए और लगभग आपकी वैकेंसी है वो आने वाली है दो हज़ार से प्लस पदों के ऊपर वैकेंसी आएगी। और नोटिफिकेशन आया, एग्जाम का फॉर्म फिल हुआ, उसके बाद में आप बता देना कि नौ सौ से बढ़े या नहीं बढ़े। वैकेंसी है वो आपकी आएगी एक सौ एक परसेंट आएगी। और एक दो क्वेश्चन में मिस्टेक है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि कौन से क्वेश्चन है वो डाउटफुल हैं आपके, उसका सोल्यूशन है वो भी किया जाएगा। और आपको anatomy के अलावा अलावा यदि आपको दूसरी क्लास चाहिए तो anatomy के साथ साथ एक दूसरी क्लास है वो भी आपको बता देंगे, किस सब्जेक्ट की चाहिए वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। आशा करता हूँ क्लास पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।